अच्छा जी तो जी सुल्तान सलापीन साहिवा भी आई हलो हलो हां जी कैसी आप मैं ठीक साकूं मैंने दो बाते करने थी एक तो अच्छा जी बोला है वह आज मैंने शुरू में एक बीबीसी का आर्टिकल पड़ा जिसमें वनी होने वाली खवातीन की बात थी और पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में ये अभी भी होता है और कुछ-कुछ इलाकों में इलीगल है पर होता जरूर है तो एक औरत थी जि हो अभी पैदा नहीं उए थी और उसके बातना किसी का कजब कर दिया तो एक रिश्दारों की बेटी उन्होंने वनी में दे दी उसके लिए की बाप के कजब अब उसकी कोई बेटी नहीं थी बंदे की अफ ब ये पैदा हुई तो वो बेटी जो है उन्होंने कहा जी हम पूरे दिन में सिर्फ एक सूकी रोटी मिलती थी खाने के लिए और वो इसी तरह सालों तक उसका यही हाल रहा और इन दा एंड क्या हुआ कि जब उसके खावंद का कंबाइन फैमिली सिस्टम से उसका खावंद निकला तब जाकर उसकी जिन्दगी को इसान हुए तब तक व मर्द बगावट असानी से हमारे मगाशरे में कर सके हैं लड़कियों की तर्बियत होती है कि वह कर सकती है और उनके काम फरमा बरतार रहें जब्कि लड़के अगर बगावट करते हैं तो वह इतना बुरानी मायूब नहीं समझा जाते हैं एक मैं कुछ दिनों पहले मेरी प्रिश्ट के नजर से वो चाइल मेरिज के हवाले से थी खेर वो तो मैं वीडियो देख ली थी वो दस साल की बच्ची थी और उसको सबरदस्ती एक बड़ी उमर के आदमी के साथ शादी कर रहे थे और उसकी मा रो रही थी पीट रही थी वो बच्ची भाग भाग के अपनी के साथ चाकर ले पड़ती थी और वो से आदमी वह बनी का केस भी बेसिकलि हो सकता थी और ऐसा दिल-खराश मंजर कोई वीडियो बना रहा था और वह आदमी मतलब कोई उसे रोक नहीं रहा था सारे लोग के खड़ेख वे थैं पाकिस्तान में तो होता है और बहुत अभी कुछ केसिस तो रिपोर्ट होता है जाते हैं वहां पर चीज रिपोर्ट नहीं होती है तो पाकिस्तान में बिल्कुल इस तरह के केसिस हैं बहुत सारे केसिस हैं और मसला यह कि वहां पर वह जाके रिपोर्ट करेंगे किसे यहीं तो मसला है अब अगर पाकिस्तान के ट्राइबल बैल्ट में है तो वहां पर पुलीस भी प्रॉपर थाने उस तरह से आई नहीं है गाले आपको यह नहीं बूलना चाहिए कि हमारे जो इस तरह के राके हैं रिमोट राके हैं वहां पर थानेदार और वह सारा थाना जब तक वह उसको जाके सलामी नहीं जाकर पेश करता हैं वह उसकी मर्जी के मताबिक होते हैं उसका इंट्वेंशल के वह जाके हाजरी जा के देते हैं उसके आशिरबाद Lेते हैं क्योंकि उसके खाने आ रहे होते हैं उसके उसकी मराद पूरी होती है यू कांट एक्सपیک्ट थेम तूगों पर पूंस्तेम नहीं तो वहाँ पर टि कैंगे नहीं तो थाना कलचर तो बहुत हराब है पाकिस्तान में थाने जो बंद और पर्सनल कोनेक्शन और आपको पता है कि सारा कुछ पॉलिटिक्स थाने के साथ सबसे अदा पॉलिटिक्स थाने में मिल रही है कि कोई जगड़ा कुछ भी यह उदर यह वरत के हकुक की तो बात ही अभी मेरे ख्याल है हम उससे बहुत दूर है थाने का कल्चर का यह सब्सक्राइब करें तो यह तो हमारे थानों का हिसाब बाकी बात हो रही थी एक मैं आपको वाकिया सुनाती हूं रिलिजिन की बात हो रही थी मुक्तिलिफ रिलिजिन एंड हो थे हमिन बात की थी तो एक मेरी फैमली जैसे मैंने बताया आदीश ही है तो मेरी बहन आपने बच्चों को इमाम बारगाह ले की जाती है मैं भी कई दफ़ा गेंगे उसके साथ मुझे बढ़ा फैसेनेट करता है वह पूरा एक जो महर्रम से लेके सवा महीना पूरा जो होता है वहां पर चालीस से तक बहुत गहमा गहमी होती है आप कहानिया सुनने को मिलती है और वो तो वहां पर ना इमाम हुसैन के घोड़े की एक शबी के तौर पर जुल जना आते हैं इमाम हुसैन के कहते हैं घोड़े कराम जुल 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 जु तो लोग हाथ लगा के चुमते हैं तो उन्होंने भी सब को चुमा हाथ लगा के चुम रहें जी जुल जुना को तो महरम गुजर गया, एद आई तो आम लोगे ने करके बाइर देखा है कि वो पक्रियों को भी जो कुर्बाने के लिए आएवे पकरे थे उसके बच्चे हाथ लगा लगा के लो पक्रों के उपर चुम रहे थे हम पच्चों को तहीं बताना है उनना ने का कि जानवर जो भी है लोगों के इस पाए जाते हैं तो यह बिलीफ है बेसिकली अगर आप अंचेक रखें अगर आप देखे बहुत सारे लोग के देखे हमारे अगर आप देखें कोई आके कहते हैं कि यह रिलेजर बेटर रहे यह रिलेजर नहीं है उसमें यह इतना नौलेज तो सारे साइंटेश्यों में मंदिरों में चर्चों में क्यों मतलब उनको लाब्स की क्या शरूरत है? उनको स्वेड़ीक रीफार्च की क्या जरूरत है? अगर रिलिजिस स्थ्रिप्त्स मैं तुनिया की इतना नॉलेज हैं तो उनको तो किसी लाब की किसी साइन तीफική सब्सक्राइब दिए को फिर बी पाकि चीजों को प्रूफinks करने के लिए ऑफको वस्ट की तर्थिए के लिए आपको स्पेस में आ्म जाने के लिए आपको मैट के प्रॉल म सॉल्व करने के लिए आपको एम की ज़रूरत परती है sacred relevant people वो आपको किसी किताब से, किसी रिलिजिन की किताब से नहीं मिलता. और ये खामखा के अपने आपको ढखोस ले देना, कि हमारा रिलिजिन बेटर है, क्योंकि उसमें इस तरह की अच्छी बाते की गएगी हैं, वो अच्छी बाते हैं, आपको और भी बहुत सारे इस जगहों से मिल जाएंगे, ये ढखोस ले, अपने आपको नहीं देने चाहिए, और साइंटिफिक नॉलज़, अल्टिमेट आप अगर भीमार होंगे, तो आप किसी मंदिर, किसी मस्जिद, किसी गिरजा, कहीं नी जाएंगे, आप हस्पताल जाएंगे, और ये चीज नहीं भूल जाएंगे, कि आप रिलिजन के चक्कर में आप इतने अंदे हो जाएं, कि आप उसके लिए लड़ने, मढने, और उसके लिए आप गुस्से में आना शुरूब हो जाएंगे, So that's all I wanted to say. Thank you, thank you, always great to have you. Okay, thank you, bye, bye.